हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में मैं आप लोगों के क्वेश्चंस लेने वाला हूं, लेकिन इस वीडियो में आगे बढ़ूं उससे पहले आप लोगों को मैं धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप लोगों ने मेरी लास्ट वीडियो पे बहुत सारा प्यार दिया। लास्ट वीडियो में मैंने बात किया था एचडीएफसी के future bankers program, ICICI के po program और एक्सिस बैंक के यंग बैंकर प्रोग्राम को लेकर के। आपस में इनको हमने कंपेयर किया था कि कौन सा प्रोग्राम आपके लिए बेस्ट है और किस प्रोग्राम में जाना आपके लिए सही रहेगा। तो अगर आपने अब तक वो वीडियो नहीं देखी है तो देख लीजिए, मैं वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, पिन कमेंट में भी मैं वीडियो का लिंक डाल दूंगा। साथ ही ये वाला वीडियो भी पूरा देखिएगा और पसंद आए तो लाइक करिएगा। अगर आपके कुछ क्वेश्चंस हैं तो वो भी नीचे कमेंट में पूछिएगा, मैं नेक्स्ट वीडियो में या ये हो सकता है कमेंट में ही मैं आपको उसका रिप्लाई कर दूं। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं, तो आइए एक एक करके मैं आप लोगों के क्वेश्चंस लेता हूं। सबसे पहला क्वेश्चन ले रहा हूं मैं कि फ्यूचर बैंकर के बाद डिप्टी मैनेजर बनने के बाद प्रमोशन से ब्रांच मैनेजर बनने में कितना वक्त लगता है, मतलब मिनिमम और मैक्सिमम टाइम बताना है। तो देखिए इसमें मैक्सिमम तो कुछ कहा नहीं जा सकता ना, मैक्सिमम का तो कोई लिमिट नहीं है, क्योंकि इसमें प्रमोशन का अलग एक मतलब दो तरीका है। मतलब इसमें प्रमोशन के कई रास्ते हैं कि मतलब अगर आप जिस तरीके से जैसे डिप्टी मैनेजर के थ्रू आप पर्सनल बैंकर या आरएम बन के आते हैं, तो वहाँ से एक रास्ता चला जाता है कि आप बैकअप ब्रांच मैनेजर की तरफ बढ़ जाएं और उसके बाद में ब्रांच मैनेजर बन जाएं। दूसरा रास्ता जाता है कि आप प्रेफर्ड आरएम, उसके बाद इंपीरिया आरएम यानी आईसीआरएम जिनको कहते हैं, और उसके बाद फिर ब्रांच मैनेजर या आप उसके उससे भी अलग वर्टिकल में जाकर के वहां से आकर के ब्रांच मैनेजर। वो दो रास्ते हैं बेसिकली। एक आप जाते हैं जो पर्सनल बैंकर से आप बैकअप की तरफ जा सकते हैं, दूसरा आप प्रेफर्ड आरएम या आईसीआरएम की तरफ जा सकते हैं। अब बैकअप की तरफ जब आप जाएंगे तो वहां पे क्या होगा कि आप जब सेल्स में है तो उसमें आपको इंसेंटिव भी ऑफर होती है। जब आप बैकअप में जाएंगे तो वहाँ पे आपको, क्योंकि वो थोड़ा बहुत ऑपरेशनल और सेल्स मतलब सर्विस टू सेल्स का प्रोफाइल होता है, तो उसमें आपको जो इंसेंटिव्स हैं वो ऑफर नहीं होते। दूसरा, जब आप प्रेफर्ड आरएम की तरफ जाते हैं या आईसीआरएम की तरफ जाते हैं तो वहाँ पे आपका जो इंसेंटिव है वो भी बढ़ जाता है और आपकी सैलरी तो बढ़ती ही है। तो ये दो रास्ते हैं। मान लो आपका लक्ष्य है बीएम बनने का, तो आप बन सकते हो। मिनिमम मिनिमम टाइम अगर हम देखें तो लगभग तीन चार साल तो कम से कम, उसके बाद आप ब्रांच मैनेजर तक पहुंच सकते हो। अगला क्वेश्चन लेते हैं, इसमें है कि ग्रोथ वाइज HDFC bank कैसा है एंड मींस इस प्रोग्राम से नेक्स्ट फाइव ईयर में हम कहाँ पहुंच सकते हैं। तो देखो नेक्स्ट फाइव ईयर में तो मतलब जो मैंने पहले क्वेश्चन मतलब लिया उससे आपको समझ में आ गया होगा कि अगले पाँच साल में आप कहाँ पहुंच सकते हो। आगे इसी क्वेश्चन में है कि वैसे बैंक गवर्नमेंट हो या प्राइवेट, सेल्स तो दोनों में ही है, बल्कि कस्टमर बेस प्राइवेट का ज़्यादा सही है और बैंक ग्रोथ भी प्राइवेट में जल्दी मिलती है।
बस मुझे ये पूछना है कि ग्रोथ एंड प्रमोशन भी सेम रहेगा बाकी एम्प्लॉय की तरह या कोई पार्शियलिटी रहती है? मतलब ये इतना जानना चाह रहे हैं कि जैसे इस प्रोग्राम के थ्रू अगर जाते हैं तो इसमें मतलब इनको कोई स्पेशल छूट मिलता है प्रमोशन में या बाकी एम्प्लॉयज़ की तरह ही इनको ट्रीट किया जाएगा। तो देखो ये प्रोग्राम क्या है, ये प्रोग्राम है बेसिकली आपको बैंक में एक जॉब, एक सिक्योर जॉब और एक अच्छी पोजीशन पे पहुंचाने के लिए, आपको एक नॉलेज नॉलेजफुल एम्प्लॉय बनाने के लिए ये बेसिकली ये प्रोग्राम है। अब जब आप परमानेंट पोस्टेड हो जाते हैं उसके बाद जो बाकी के एम्प्लॉयज़ हैं, जो आपके कलीग्स हैं, जो आपके मतलब समकक्ष हैं या ऊपर हैं, आप सीनियर हैं या जूनियर हैं, वो जिस ओहदे पे हैं उस हिसाब से आपको जो प्रमोशन या मतलब जो गाइडलाइन में है उस हिसाब से जो प्रमोशन वगैरह होता है वही मिलता है और वो सबको इक्वल मिलता है, कोई पार्शियलिटी इसमें नहीं होती है। नाउ आई होप कि मैंने आपके क्वेश्चन को आंसर किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is the percentage of selection, is it really tough to crack और it can be easily cracked. Exam की बात हो रही है तो क्या है सिलेक्शन का मतलब इसका जो असेसमेंट पैटर्न है उसके बारे में कि इसमें क्या रेशियो पूछना चाह रहे हैं कि किस रेशियो में लोग इसको क्रैक कर पाते हैं, मतलब क्या इजीली क्रैक हो जाता है या क्या इसको क्रैक करना काफ़ी मुश्किल है। तो ये वेरी करता है पर्सन टू पर्सन, किसी को बहुत ईजी लग सकता है, किसी को ये बहुत मुश्किल लग सकता है। वैसे मैं कहूँगा तो बहुत मुश्किल तो बिल्कुल नहीं होता है, ये इजी टू मॉडरेट मैं कहूँगा कि होता है, थोड़ा मतलब किसी को मतलब हल्का टफ लग सकता है, बट ये बहुत ज़्यादा टफ होता नहीं है इसका एग्ज़ाम। अगर आप थोड़ा सा भी मतलब बैंकिंग का आप जो आई बी पी एस वगैरह का अगर प्रिपरेशन आपने किया है या कोई ऐसे क्वेश्चंस रीजनिंग वगैरह की आपने अगर लिए हैं तो ये मतलब काफ़ी इजी हो जाता है आपके लिए और आप आसानी से इसको क्रैक कर सकते हैं। इसी से रिलेटेड एक अगला क्वेश्चन भी है कि does everybody get hundred percent job by doing this program. देखिए एक चीज़ देखो, आपका जो जॉब का जो इंटरव्यू है, जो शुरुआत में जो आपका असेसमेंट होता है, इंटरव्यू होता है, वो जो प्रोसेस है वही आपका सिलेक्शन प्रोसेस है। जो सेलेक्ट हो जाते हैं उनको ट्रेनिंग के लिए भेजा जाता है। तो अगर आपका वहाँ पे सिलेक्शन नहीं होता है, इंटरव्यू में आपका सिलेक्शन नहीं होता है, तो समझो कि आपको जॉब नहीं मिली है। अगर आप असेसमेंट में बाहर होते हैं, फेल होते हैं, तो वहाँ पे आपको ये समझो कि आपको ये जॉब नहीं मिली है। लेकिन जब आप ये चीज़ें क्लियर कर लेते हैं, आप ट्रेनिंग के लिए जाते हैं, इंटर्नशिप और ओजीटी के लिए जाते हैं, तो इसका मतलब ये है कि आपको जॉब मिल गई है। एक दो केस में ऐसा हुआ है कि जब ट्रेनिंग और ओजीटी या इंटर्नशिप के बाद भी जॉब नहीं मिली है, और वो ऐसे केसेस होते हैं जो थोड़े बहुत अनएथिकल केसेस होते हैं। मतलब एग्ज़ाम इसमें एक है कि आपको एग्ज़ाम पास करना पड़ेगा फाइनल सिलेक्शन के लिए, जो आप कर लेते हो, कोई उतना मुश्किल नहीं है। लेकिन कुछ चीज़ें होती हैं जैसे कोई कोई अनएथिकल, जैसे मैं जो कह रहा हूँ उसको आप समझने की कोशिश करिएगा कि जी अगर ऐसा कोई एक्सीडेंट होता है तो उसमें आपको बाहर किया जा सकता है। फाइनल हम बात करते हैं कि कुछ लोग का कंटिन्यूस ये क्वेरी आती है कि रजिस्टर नहीं हो रहा है, कि हमने छः महीने पहले किया था, चार महीने पहले अप्लाई किया था, अब पैन ऑलरेडी रजिस्टर बता रहा है। तो मैं उनके लिए मैं, क्योंकि मैं सोच रहा था कि इस पे मैं क्या जवाब दूं, क्योंकि इसका कोई एक पर्टिकुलर या कुछ ऐसा इन लोगों ने कुछ ऐसा दे भी नहीं रखा है। कोई मैं अगर कहूँ कि आप इनसे, कई लोगों से मैंने कहा कि उनसे एक बार कॉन्टैक्ट करने की कोशिश करिए, तो वो भी कोई एग्जैक्ट ईमेल आईडी या कोई ऐसा कॉन्टैक्ट नंबर भी नहीं दिया हुआ है। मैं जा कर के चेक भी किया फ्यूचर बैंकर की वेबसाइट पे, तो वहाँ भी ऐसा मुझे कुछ नहीं मिला। वहाँ पे एक दूसरे वेबसाइट का लिंक मिला मुझे कॉन्टैक्ट अस वाले सेक्शन में, जहाँ वो ले गया मुझे, वहाँ पे तमाम सारे एफ ए क्यूज़ थे। तो अगर आपको वहाँ उस एफ ए क्यू में आपका आंसर मिल रहा है तो ठीक है, अदरवाइज़ अभी अभी तक इसका कोई क्लियर स्टैंड नहीं है, कोई क्लियर इसका आंसर नहीं है कि मैं आपको बता पाऊँ कि अगर आपने पैन रजिस्टर कर रखा है तो। वैसे होता है कि छः महीने बाद जब आप अप्लाई करते हैं तो वो हो जाता है अप्लाई, लेकिन कई बार मतलब एक दो लोगों ने मुझे इस तरीके से भी कहा कि हमारा छः महीने से ज़्यादा होगा, लेकिन अभी भी हमारा पैन ऑलरेडी रजिस्टर्ड बता रहा है, तो वो सिस्टम एरर हो सकता है और कुछ नहीं। आप ट्राई करिएगा तो दोबारा जब आप रजिस्टर करेंगे तब भी आपका रजिस्टर हो जाएगा। कई लोग मुझसे पूछते रहते हैं कि inhand salary के बारे में, तो आपसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरे videos मैंने इन पर बात कर रखी है पहले, तो inhand salary अगर आपको जानना है फ्यूचर बैंकर्स के लिए तो वो उसके लिए भी मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया है, तो उसको भी आप देख लीजिए, उसका भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में दे देता हूँ। बाकी आपको पूरी प्लेलिस्ट मैं प्रोवाइड कर देता हूँ अपने डिस्क्रिप्शन में फ्यूचर बैंकर्स की, तो आप एक बार उसको पूरा खंगाल लीजिए, तो आपको क्लियर हो जाएगा कि इसमें क्या क्या चीज़ें हैं। आपको लगभग मुझे लगता है कि आपके सारे क्वेश्चंस, आप जो भी आपके डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे वहीं पे। फिर भी अगर आपको कुछ है तो नीचे comment section में लिखिएगा। बट हाँ, याद रखिए कि अगर ऐसे कोई आपकी क्वेरीज है जो मैं ऑलरेडी बात कर रखा हूँ, तो कोशिश करिए कि आप मेरी videos देख लीजिए, उससे आपको और क्लैरिटी मिल जाएगी। So that's it for this video. मतलब इतने क्वेश्चंस काफ़ी हैं मुझे लगता है। तो ये एक छोटा सा वीडियो था आपसे इंटरेक्शन के लिए। बाकी आप अगला वीडियो किस टॉपिक पे चाहते हैं या आप क्या चाहते हैं कि जिस पे मैं बात, आप नीचे comment section में ज़रूर लिखिएगा इसके बारे में। बाकी आपके कोई और क्वेश्चंस हैं, क्वेरीज हैं तो नीचे comment section में लिखिएगा ज़रूर। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टिल then खुश रहिए, मस्त रहिए, तंदुरुस्त रहिए। बाय।